तू लंगड़ा नहीं है दूश्मनों की लाशों पर भंगड़ा करने वाला तभी लंगड़ा नहीं हो सकता सिंगानिया सुर्या तुम पैसे लेकर कट करते हो मालूम है इसलिए पैसे लेकर आए हैं पूरे 15 लाख है इसको मानना है तुम्हें इसको मारना है कौन हो तुम लोका ऐसे लेकर तुमने मेरे भाई को मारा है इसका बदलत नहीं होगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो उती है अब अब इन वाइब जाटे जाटे वाइब आप ए हृष तार फर्ट अब तर अइस तुरिया को मानने के लिए अभी तक धरती पर कोई ताकत पैदा नहीं हुए अपने शहर में यह स्कूल बना के बहुत अच्छा काम किया है हाद्यान वुद्मोर्निंग बच्छो बठो बठो कि इसक्टर क्या बता सकती है कि यह सब हुआ कैसे खबर मिली है किसी आतंक वादे ने स्कूल में बंब रख दिया था नहीं जूट है कूल इसले गिरेंगे वहाँ पर नकली सिमेंट का इस्तुमाल हुआ था और इसका जिमेदार है किसे बरे मैं इसे कह सकते हैं क्योंकि खुद मैं एक इंजीनियर हूँ कूछ दिनों पहले मैं सिंहानिया बिल्डर्स में काम कर चुका हूँ जब आपको पता था कि सिंगानिया बिल्डर ने ये स्कूल बनाया है फिर भी आपने अपने बच्छे का वहां क्यों करवाया अकल पर पत्थर पढ़ गये थे मेरे क्योंकि भगवान को सजा देनी थी मुझे क्योंकि मैं चुप क्यों रहा मैंने लोगों को बता क्यों नहीं कि सिंगानिया घर नहीं बनाता कब्रिस्तान बनाता है लेकिन अब मैं चुप नहीं रहूंगा उसके खिलाफ सारे सबुच जमा कर नंगा कर दूंगा उसे कि सारे से जमा कर दूंगा उसे तिए जमा कर दो दूंगा उसे तर नहीं बनाता है तर भावों कर दो नहीं दूंगा खिला उसे तर कर लिया है आप से लोग बहुत डरते हैं और कमजोर दिल वालों को तो आपका नाम सुनकर दिल के तोरे पढ़ने लग जाते हैं तर ये प्रकाश नाम के एडिटर ने फिर आपके खिलाफ एक आर्टिकल लिखा है उसका क्या किया जाए समझ या सर उसकी बत्पी गुल हो जाएगी और हाँ सर वो अपना जो लेक के किनारे एक्सिक्यूटिव बंगलोस का प्रोजेक्ट है ना उसके लिए म्यूनिस्पल कमिश्टर साब परमिशन नहीं ते रहे उसका क्या करे ये भी समझ या सर उसका सर फोड़ दिया जाएगा कि अरे सर आपके लाजले आपके जाने जिगर आपके दिल के तुकड़े आपके छोटे भाई शीशू पाल जी आगए आओ शीशू पाल आओ आज बहुत दिनों बाद इतने खुश नजर आ रहे हो क्या बात है कहीं फिर कुछ तुने हाँ भाई साब आज फिर मैंने एक छोटी सी बात पर एक आदमी का खून कर दिया अरे रे रे कितनी चोटी सी बात पर वो हुआ यूं कि मेरी कार रास्ते में खराब हो गई तो और राह चलते एक आदमी ने मुझे से पूछा कि क्या मैं आपके मदद कर सकता हूं और मुझे गुस्ता आ गया कि एक मामूली आदमी मेरी मदद करेगा सिंगानिया के भाई की और मैंने उसे गोली मार दी वा मेरे भाई वा तू तो खून इस तरह करता है जिसना बच्चे खिलोना तोड़ देते हैं बतफ़र कितना है कि वो खिलोना तोड़ने के बाद रोते हैं और तू खून करने के बाद हलता है इसलिए लासों की शीड़ी बनाकर अपने बाई कुछ जुल्म की दुनिया के सबसे उन्चे सिंगा सन पर बिटा दिया है माई डियर पार्टनर वो जो डैम के लिए टेंडर भरे थे उसका क्या हुआ टेंडर तो पास हो गया है पूरे पांच सरब तीस करोट का कांट्राक्ट मिला है पार्टनर यह बात हुई ना खुशी की बुजाएं इस खुशी के मौके पर मैं आपको एक बुरी खबर देने आई हूँ पहाड को पत्थर माने से पहाड का कुछ नहीं जाता अरे सर से पैर तक तो हम खुदी बुरे हैं हमारे लिए बुरी खबर क्या हो सकती है कभी कभी पानी की छोटी से लहर भी बड़े से बड़े जहाज को डुबा देती है कुछ साल पहले मनोहर नाम का एक इंजिनियर आपकी कंपनी में काब कर रहा था ना मनोहर हाँ सर वही जिसके साथ मिलकर हमने स्कूल की बिल्डिंग मनाई थी और बाद में वह बिल्डिंग गिर गई अच्छा अच्छा क्या किया उसने आपकी मौत का सामान जुटा रहा है वो मैंने इस फाइल में सिंखानी और भोजंग के खिलाब सारे सबूत जमा कर लिया है कर सुबह होते हैं इसे पुलिस का हवाले कर दूँगा ठीक है ऐसा नहीं होगा इंजिनियर देखो पेकोफी मत करो ओपाइल हमें देदो या तुम खुद अपने हाथों से सारा सबुद जला दालो नहीं मैं तुम लोग को कानून से सजा दिलवा कर रहूंगा तुम लोग फूनी हो कातिल हो शांती इंजिनियर शांती चोट इसी बात को इतना बड़ा मत बनाओ और तुम्हारी भला इसी में है के जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ भूल जाओं तैकड़ो मासूम बच्चों की आखरी हिचक्या भूल जाओं उनके माबाब की दर्दनाथ खीचे भूल जाओं अपनी ऑलाद की बेमौत भूल जाओं नहीं मैं यह सब अपनी आखरी सांस तक नहीं भूल सकता मैं तुम लोग असे लड़ता रहूंगा चंद हमारा बाब बनने की कोशिश मत करो मैंने ठान ली है या तुम मैं मिट चाओंगा या तुम लोग का मिटा करी रहूंगा देखा वो जंग ये इत्ता सा कीड़ा पहशत के जरीले नाग से टकराना चाहता है चोटी सी चिंगारी हमारी किंडम को जलाना चाहती है अरे इसे तो अपनी सांसों और लहू के हरबून से नफरत हो गई है जब ये खुद ही जीना नहीं चाहता तो हम इसे जीने पर मजब पुलिस तक पहुचा है जाओ फाइल चेंगर उसे मार डालो बचालीजी प्लीज मुझे बचालीजी ये लोग मुझे मार डालेंगे अरे मारने का ठेका तो हमने ले रखा है ये लोग तुम्हें क्या मारेंगे देख हम सिंगानियक आदमी है वो बहुत खतरनाक है वो कहां ले आकर मारेगा तुमको पता नहीं चलेगा समझे बड़े बड़े खतरनाकों की नाक काटकर अपनी जेब में रख लिये है चल जा वरना मार का लाशें ऐसी गंदी जगा फेकूंगा जहां जानबर भी मरना पसंद नहीं करते जा याई हुआ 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 है शुक्रिया भैसा एए पबरदार हमसे कोई रिष्टा जोड़ा तो नफ्रत है हमको रिष्टेदारी से यह खूबसुरत रिष्टेदारी के पीछे मकारिया और चाल बाजी के सिवा कुछ नहीं होता चल पैसे निकाल हमने तेरी जान बचा यह पैसों के लिए चल देखिए इस वक्त मेरे पास रुपए नहीं है मुझे पुलिस सीशन भी जाना है यह फाइल भी देनी है और रिपोर्ट भी लिखवानी है कि सिंगानिया ने मेरे पती का खून कर दिया है पती मर गया फिर भी सुहागन बनी बैठी हो खूपसूरत मंगल सुत रहे चल यही निकाल लगता है रहम नाम की चीज़ तुमारे दिल में है ही नहीं हमारे सिने में दिल ही है नहीं तो रहम कहां से होगा हाँ दिल का शोला दहग रहा है जने कब बुझेगा चल निकाल अज की रात अची गुदेगी क्या वो औरत बचकर निकल गई फाइल भी लेकर गई और तुम लोग बीगे वे कार्थुसों की तरह आपने मनुस्टेर लेकर यहां से ले आए रिलेक्स पार्टर रिलेक्स कामियाबी पर तो सभी इनाम देते हैं मज़ा तो तब है जब ना कामियाबी पर इनाम दिया जा कि उसे मार दालेंगे चलो नहीं हम वो आग है जिसकी चपेट में उखुद बखुद चली आएगी मैंने उस इंजिनियर की लाश को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और एक चने बेजने वाले को उस खून के इर्जाम में अरेस्ट भी कर लिया है इंजिनियर की औरत भी तुम्हारे पास आने वाली है वो आ गई तुम अच्छी तरह से जानती हो ना तुम्हें क्या करना है ठीक है इंस्पेक्टर मैं जानती हूं तुम्हारे पती का खून हो गया है और तुम कानून की मदद के लिए मेरे पास आई हो आपको कैसे बते चला कानून की सिर्फ हाथ ही नहीं कान भी बहुत लंबे होते हैं अच्छा फाइल दिखाओ आव मेरे साथ कहां कमिशने साथ के पास चलो ना चलिए सिंगारिया साथ ये लिजी फाइल उस लड़की का क्या हुआ उसे जहां भेजना था भेजती है गुड हम तुमसे बहुत खुश हैं थैंक्यू सर् अच्छा प्रवाज दूकान वालों अपने अपने कान कोल कर सुलो जो लेते हैं वह बैक जाए जो बैक हैं वह खड़े हो जाए और अपने पिजोरी में अपने जैद में हाट डाल कर नौर्स पयार रखें तो आ रही हैं लिखने में जो है भूली लेकिए चलने में है बंदू की गोली अबयो आखे फार पड़की क्या देख रहे हूं खट मल चाल मल निकाल चाल चाल निकाल लावे सचंदर तेरी सो अब खट मल तुरे दादा की माल पर नजर डालता है अब चिपकली की आलाज तो अबेरे क्या भास का नास्ते में जो तेरी अकल घास चलने चलिगे अब मैं कि एंडें रुको प्रको आड़ा ये सुर्या दादा के हाथ से मरेगा नहीं नहीं मेरा फोटो बट लेना अबयो मुझे हाथ अडा सावन की घटा मैं तेरी फोटो लूगी और सुर्या दादा को तूँगी फिरे एक दिन तेरी लाश गटर ने पड़िभी होगी माप क पूरा दो हजार मिला है पूरा दो हजार यह ले तेरा हिस्सा पांच सो तेरा पांच सो और पांच सो अगर बुरा नमाने तो एक बात पुछू हूं हां पुछो यार तुमने तो आज तक अभी सुरा जाता को देखा नहीं और सबसे कहते फिर्टी हो मैं से ट्यार करती हूं मैं से शादी करूंगी ऐसा मत कर यार अरे बेड़ू निरा करी भगवान को आज तक किसी ने देखा है फिर लोग उसकी पूजा क्यों करते हैं और मैं मैं तो सुर्या की पूजा के साथ साथ उसको ट्यार भी करती हूं साथ जिस दिन वो मेरे को मिल गया ना उसका फोटो खीच कर अपने मन मंदिर में सजा लोगी तो हो जाए चाई के साथ हो जाए ओके छोड़ो एक्सा टाइम देखर आपने मुझे अच्छी तरह लेसन सब्जाए अब देखे का इस बार में फर्स क्लास में पास होका दिखाऊंगी पास तुम हो ना मिठाई मैं खिलाऊंगी अब ज्यादा टाइम होगे चलो घर चलते हैं चलो जुली मैं तुम्हें घर छोड़ देती हैं दो थैंक्स प्रफिसर मैं खुदी घर चली जाओंगी अच्छा थीक है बाई गुट नाइट कि यह क्या बत्तमीजी है यह बत्तमीजी नहीं है डालिंग कई दिनों से तुम पर दिल आ गया था लेकिन तुम्हारी किस्मत अच्छे थे कि तुम आज तक मुझसे बत्ती रही है लेकिन अब नहीं बचोगी शर्म नहीं आती पॉलिज में तली किसाथ ऐसी बाते करते हुए अरे शराम वरम किस बात की जानेमन चलो कहीं चलते हैं और जवानी का जश्न मनाते हैं अरे हम जिसे एक बार पकड़ लेते हैं उसे छोड़ते नहीं है जानेमन अरे भाग के खा जाओगी रुक जाओ मेरा बाइग उपर है क्या का जाओगी जानेमन आज में कुछ फर्ट मुझी वट्ट जाओ मुट्ट जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो आप अप कि आप कि यह बोल रही हो पासर शीशुपाल को जूली का खून करते हुए मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है आप तुरूंत पुलिस को फोन करके उसे एरेस करवा दिए क्या बात है इंस्पेक्टर शीशुपाल अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं हुआ इन्वेस्टिगेश से चल रही है सबुत मिलते ही हम उसे अरेस्ट कर लेंगे सबुत तो मैं हूं मैंने खुद अपनी आँखों से देखा कि शीशुपाल ने जूली का खून किया है वागर इस में जूली ने खुद साफ साफ लिखा है कि दूसरी बार एक्जाम में फेल होने की दर से वो सुसाइट कर रही है तो मैं तुम्हारी बात का कैसे यकिन करूं यह लेटर तो नकली है जबकि मर्डर होने से कुछ दिर पहले जूली ने बड़े कॉन्फिदेंस के साथ कहा था प्रोफेसर इस बावे फर्स क्लास में पास होकर दिखाऊंगी और आप कह रही है कि शेट अप इस्पेक्टर मैं हूँ तुम नहीं जब औरत होकर तुम औरत के खुन का सौदा करोगी तो पिर हम किस मूँ से मर्दों के जुन का रोना रोएंगे मिसिस काजल लीडर बनने कोशिश मत करो साबित हो चुकाई यह सुसाइट केस है शिशपाल मासूम और बेगुना है शिशपाल और मासूम आज पता चला कि तवाइफ सिर्फ औरत ही नहीं मर्द भी होते हैं तुम जैसे मर्द अपना इमान बेचकर नहीं नस्रों को जुन्म करने का सटिफिकेट देते हैं मगर मैं सचाई को मरने नहीं दूंगी इंसाफ नहीं मिलेगा तो कॉलेज के सामने धरना दूंगी जुड़न्स हम शिशुपाल जैसे भेड़े को आजाद नहीं छोड़ सकते उसने जूली का खून किया है प्रिंसिपल और पुलिस को खरीद लिया है इसलिए मैं सरकार से मांग करती हूं कि जूली मर्द केस सीब्याइक को सौब दिया जाए कजल जी आप आगे बढ़ो हम आपके साथ हैं हां अलो तेंगहनी साफ मैं प्रिंसिपल बोल रहा हूं आप्रिंसिपल घजाबॉके आफिसर काजल शिश्विपाल की गरफ्तारी के लिए कॉलेज के सामने धरना दे रही है अरे तुम घबराते क्यों प्रिंसिपल क्या चीटी भी कभी आदमी को मार सकती है फिर ऐसी चीटी है तुम रोज अपने पैरों तले मसलते रहते हैं तुम शांत हो जाओ मैं जाकर उसे मिल लेता हूँ ओके साब शिशुपाल को शिशुपाल को शिशुपाल को शिशुपाल को मिस्स काजल यह नमश्कर मैं आपसे रिक्रस्ट करने के लिए आया हूं कि आप इस मोर्चे को खत्म कर दें बात आगे मत बढ़ाएं आप कौन है मैं शिशुपाल का बड़ा भाई हूं मैं डॉक्टर बनना चाहता था मगर डॉक्टर नहीं बन सका इसलिए मैं हर कीमत पर अपने छोटे भाई को डॉक को पूरे पांच लाख रुपे दूंगा मेरे भाई के खिलाफ आवाज उठाकर मेरा सपना मत तोड़िये जो सपना पाप की आँखों से देखा जाए उसका तूटना बहुत जरूरी होता है देखिए मैं यहां आपको समझाने के लिए आया हूं इसे मेरी कमजोरी मत समझि समझाना उस जलात को जो तुमारे भाई को खासी पर लटकाएगा नहीं हम सारी दुनिया को तबाह होते देख सकते हैं मगर अपने भाई के मूँ से निकली हुई एक आह नहीं सुन सकते हैं पागल पन की हद तक चाते हैं उसे हम अरे अपना खून पिलाकर बढ़ा किया पातने से बात नहीं आते हैं तुमने जो भी किया अच्छा नहीं किया हमारी मुलाकात बहुत जल्द होगी क्या बत्ते मिजी है चाल हफता निकाल कैसा आपता मैंने दूगा अबे कैसे नहीं देगा साला मैं तो इतना हफता लेती हूं जितना गुर की धेरी से च्छी उटी अपना हिस्सा लेती है सूरिया दादा आएगा न तो सारे होटल को उजाड़ देगा हां यह लड़के होटल वाले का रुपाय वापस कर दे अपनी जवानी पर तरस खा और जाकर किसी लड़की से नहीं लड़ा मेरे मूं लगने चला है सूरिया दादा को बुला कर तेरे हाथ तोड़कर तरे कब से जानती है वो तो पैदा होते ही क्या है कि हॉस्पिटल में हम दोने के जुले आस पास थे उसमें मुझे देखती है आई लव यू बूला था और मैं शर्मा कर बटल से दूद पीने लगी थी अबएस हो गया तरण रखकर कर अएक तो मेरा नामने कर पैसा वसुल कर दिये हो रही और हमारी तरफ आसे करीज problème को हनी आदमी नहीं पूत रहां है मैं तुम्हारारी नहीं सूर्या दाना की तारिकर कर रही है यहां हाइ मैं मर जावां मैं तो समझती थी कि मेरे सुर्या दादा बड़ी बड़ी मूच्छों वाले खतरनाग गैंडे जैसे होंगे मगर मेरा सुर्या दादे इसना नंकीन निकलेगा पता नहीं था मिल गया, मेरी सपना कराजा मिल गया कल तक का धूरा था, आज पूरा मिल गया बस, बहुत नटंकी हो गया, आज के बाद अगर अपता वसुल किया ना, तो चांब से मार दोंगा ए तुर्या दादा, जड़ा रुप जा, किसलिए इसलिए, तुर्या दादा, अगर मैं प्राइम मिनिस्टर होती तो तेरा फोटो सौक इनोर पर छपवा देती, फिर जहां तुस्से मिलने कुछी चाहता, तु मिल जाता सेट की जेब में हाट डालती, तो तु मिल जाता, किसी से हफता लेती, तो तु मिल जाता और ये सब इसलिए कि तेरी खुब्सूरत जवानी की मैं दिलो जान से दिवानी हूँ मामी, देखो किता अचा खिलोना है, तो दिल्ली से तुम्हारे डाडी तुम्हारे लिए खिलोना लाए है, नाई, दाडी तो भी दिल्ली से वापस नहीं आए है, तुम्हारे खिलोना तुम्हें किसने दिया, अंकल ने, अंकल, कौन से अंकल, वहां बैठे हैं, अज पहली पहली बार आए है। पहली बार? कौन है आप? तुम? कौन लार। बार। कौनॉ अगर अगली बार हो सकता है याद रख अगर मेरे भाई को कुछ हुआ न तो मैं तेरी बेटी के चित्थरे उड़ा दूगा हम कमजोर मा बेटी पर अपनी धौत जमा कर मर्द बनने की कोशिश मत कर अगर तुम्हें मर्दान की दिखानी है तो आना उस वक्त जब मेरे पती दिली से लौट कर आ जाए फिर देखूंगी तो कितने पानी में है चैलेंज मंसूर अब मैं इस घर में तुम्हारे पती के आने के बाद ही आऊँगा जिस तरह सब के सामने कॉलेज में तुमने मेरा पानी उतारा था ना उसी तरह मैं तुम्हारे पती के सामने तुम्हारा पानी इस तरह उतारूँगा कि तुम दोनों चुलूबर पानी में डूबर होगे अब भी समय है कि एस वाप इस लेने के लिए सोच लो गुद्मानिंग सार यही तो हसीरों का खेल है यह दौलत के लिए नेताओ की तरह कभी भी अपना प्लैट्फ्रॉम बदलेती है नमस्ते भाई सार हाँ शुशुपाल कैसे बरे भाई आपके छोड़े हुए कदमों के निशानों पर चल कर आप जैसा ही बनने की कोशिश करो भाई सार देखा पंडे एक दिन मुझसे बड़ा आदमी बनेगा सार आखिर भाई किसके हैं क्या हो इंस्पेक्टर कालुमल कालोनी वालों ने कालोनी खाली की के नहीं हमें बहुत जल्दी है वहाँ बियर की फेक्टरी लगाने की नो सर कालोनी वालों ने स्टी ओडर ले लिया है क्या हाँ पार्टनर अब बरसों एक केस चलेगी इस प्राजेक्ट पे लगाएवी करोणों की रकम अटकी रहेगी अटकी हुई रकम एक ही जटके में निकलेग अब तुम देखना मेरा कहर जो इन कालोनी वालों के साथ साथ उनके घर के बर्तनों को भी चीखने पर मजबूर कर देगा क्यों बें हमारी कॉलोनी में आकर हमें खाली कर रहा है अबे कौन अबे अरे गुरू तुम यहां देखो अपनी कॉलोनी वालों को गुंडे मार मरके घरों से निकाल रहे हैं चलो न प्लीज प्लीज उन्हें बचा लो अरे चलो न इस तरह जुता बनता है पैरों में पहनने के लिए उसी तरह यह गरीब भी पैदा होता है मार ख अरे गुरू प्लीज गुरू अब किसका टाइम ख़आ वागया अब है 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो है कर दो कर दो कर दो तो हुआ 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 है हुआ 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 है तुम इतने दिनों से कॉलने में रहते हों मगार पता नहीं था कि तुम इतने बहादूरों भग्वान अपका भाला करें अरे वो भग्वान क्या भाला करेगा जो लोगों को पैदा करके दुख उटाने के लिए छोड़ देता है वो भगवान नहीं एक पागल बाप है जो अपनी ऑलाद को दर्द का पत्थर माता रहता है और उपर से कहता है मेरी पूजा करो समझ में नहीं आता आपका शुक्रिया कैसे अदा करें नोट दे कर हैं पाटनर सुना तुमने जो गुंडे हमने कालो मलकाली को खाली करवाने के लिए बेजेते वो किसी सूरिया नाम के गुंडे से मार खाकर बाग गये क्या कौन सूरे सर किराय का कातिल इतना चालाक है कि एक अदब नहीं रखा है आदमी काम का लगता है पाटनर क्यों ना हम उसे अपने फौज में बर्ति कर ले सर मेरे ख्याल में इतने खतरनाक आदमी को अपने साथ रखकर हम अपने लिए खत्रा मोल ले रहे हैं तहीं ऐसा नहों कल को उलटकर वो हम पर ही हमला कर दें और एक खत बलती है शराब पिना चोड़ दो तुम बहुत बड़े आदमी बनने वाले हो क्योंकि शेयर का सबसे बड़ा आदमी सिंगानिया तुम्हे पासा आया है ग्लास में शराब डलने वाला बड़ा नहीं होता सिंगारिया बड़ा तो वो होता है जिसके ग्लास में शराब डलने जाती है मुझसे दोस्ती करने का चांस मत गवाव सुर्या जिसका सारा शहर दुश्मन हो उससे दोस्ती करने का हमें कोई इंटरेस्ट नहीं आने की वज़ा नहीं पूछोगे करसाई की दुकान में कोई बाल कड़वाने नहीं आता वहाँ सर्फ करदन करती है बोलो किसको मानना है मैं कालूमल कालोनी को खाली करवाने आया हूँ मैं जानता हूँ तुमने कालोनी की हिफाज़त का ठेका ले रखा है उस ठेके को कैंसल करने का मैं तुम्हें पूरे पांच लाक रुपे दूँगा अरे इसने कम बें तो मैं किसी को तमाचा भी नहीं मारता हूँ दस लाक सोचूंगा पंद्रा लाक अब आईना च्रेन प्लाटफॉर्म पर जाओ 24 गंटे के अंदर कलोनी खाली हो जाएगे इसने भूपो प्र linguistic करता हूँ प्uggling दुआ हूँ हुआ हूँ है जोना है! हांC रूभा रूपा मेरी सूरे का खार आगया ले जाएँगे नहीं को दुलहे को ले जाएँगे ले जाएँगे, ले जाएंगे लेट जांगे यह सब क्या हो रहा है तू नहीं जानते बैठो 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 पंडिची मुहुरत निकाल लिए यह मुहुरत किसलिए इन सब बातों के बारे में जानने के लिए अपने पास टायम नहीं है आज तेरी मेरी मंगनी है ना क्या हाँ है अपन्दिची जल्दी शादी का मुहुरत निकालो महुरत आसज से तीन महिने के बाद है अरे ओ पंडिच्य क्या मैं डबल फीस इसलिए देर हूँ कि तुम מhurat देर से निकाले जल्दी कर क्योंकि प्यार का ये बादल ताकत के इस पहार से तक्रा कर बरसने को बिचैन है आज से पंद्रा दिर के बाद मोरत निकलेगा अगस पंद्रा तारीक को 15 अगस को मैं बारात लेकर आओंगी तुछी डोली में बिठा कर ले जाओंगी कर दो कि दुकान से भागी हुई जिलेबी ज्यादा मिठी मत बन वरना ऐसी मिर्ची खिलाओंगा के मुझ से के सिवा कुछ नहीं निकलेगा कुछ निकले या ना निकले लेकिन मेरे मुझ से तेरा नाम जरूर निकलेगा यही मेरे लिप बहुत है याद रखना पंदरा अगस्त यह लड़की तो बहुत हटके है भाई सीगल्स अब एक्जाम्स नवदीक आ रहे हैं यस मैगम वी नो तुम सबने तयारी तो कर ली होगी यह लेकि अगर मेरी हेल्प चाहिए हो तो भी फ्रीची कम चुछ अगर तुम से कहा था मेरे भाई का केस वापस ले लो मगर तुम नहीं मानी आज तुम्हें उसकी सजा के समने मिलेगी! नहीं! नहीं! जयुकु अगर हमेरे भाई लोत कर दो है। इस नकली हाथ की जगा तुम्हारी बेटी का हाथ भी हो कोकता है। जिस तरह तुम अपनी बेटी यूं मैं भी अपने भाई से करताू on याद रखना, अगर मेरे भाई को कुछ हुआ, तो सजा तुमारी बेटी को भी में लेदी, सिंगानिया पुसाथ, आज मैं पहली बार देख रहा हूँ, इतनी उदास नजर आ रही हो बात क्या है मुझे तो नहीं लगता कि वो 15 अगस्त को मुझे से शादी करेगा आरे तो भूल जाओ उसे, हटाओ, खाओ, खुजाओ, बच्ति मुझाओ, क्यों चोटू अबे तुम नहीं जानते, क्या दिल और मंदिर एक जैसे होते हैं, ना मंदिर से कोई मूरा थटाई जा सकती है, और ना ही दिल में बसी हुई सूरत भुराई जा सकती है यह तो सीरियस हो गए लिए बाब तुझे तेरा प्यार करने वाला मिलेगा, प्यार का भुजाओ अधीबग जलाएगा, तिर पचास रुपए में में, प्रेमी बेकाबू हो जाएगा, भागता हुआ आएगा, पचास रुपए, पचास रुपए अब तो तुझे मेरा होना ही पड़ेगा अरे तु फिर चली आई आउंगी बार-बार आउंगी वो एटीन चैनल पर दिखाया जाने वाले सुपर हेट सौंग की तरह जो 24 घंटे में 36 बार आता है अरे ओ मेरे गले पड़ी बिल्ली गिल्ली की तरह बार-बार आकर डंडे से मत तक्रा वरना ऐसा शौट मारूंगा कि तुझे खुझ नहीं पता चलेगा कि तु कहां गुम हो गई है गुम कर दे मुझे ऐसी जगा ले जाकर जहां सर्फ हम दोनों एक दुसरे को ट्यार की आग में चला रहे हूं अब बहुत हो चुका चक टिफिन बंद कर और यहां से फूट टिफिन बंद नहीं होगा खाना है तो खाओ नहीं तो भार में जाओ मैं चली उस्तू तो अच्छी है चलो चकर देखते हैं पाकाने वाली के जबानी तेस्थी है या खाना भी क्यों बच्चू पकड़ी गई न चोरी आहां चल तू भी मेरे साथ खा ले मैं खा चुकी हूँ तू खा देख अगर तू चाती है न कि मैं यह खाना काऊं तो तूझे भी मेरे साथ खाना आओगा ठीक है तू इसमें प्यार से बोलता है तू जहर भी खा लूँगी या ने ने मेरे मतलब है मैं तुम्हेरे साथ खाना खाऊंगी हाँ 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 चल ला यह यह आहाँ हाँ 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 लेकिन मैं पुछता हूं साथ तुम्हें वहाँ सुर्या दादा के साथ खाना खाने की जरूरत क्या थी जाने कबसे उसके मीठे बॉल सुनने को तरस रही थी जरा उसने त्यार से बोला और इधर मेरा मन दोला और तुम डोल गई हाँ हाँ तो इसका मतलब है कि वो दिखने में जरूर जल्लाद है लेकिन उसके अंदर एक शरीफ इंसान शुपा हुआ है निकालूंगी मैं उस शरीफ इंसान को बाहर जरूर निकालूंगी जान आज तो मज़े करेंगे हाँ बापो मच्जा बापो अच चल बापो सुन बापो नहीं नहीं बापो मा को खोड़ कर मर जा अरे आट कल मरती है तो आज मर जाएं मुझे तो दूसरी मिल गए है रहम करें बापो देख मरो अज़ो नहीं बांट चाहिये पिताजी माँग बहुत कि मान मुद झाट रऊमगे चल जो खोड़ अराम साधे बिन बुलाई पैदा हो जाते हैं और गले पड़ जाते हैं तो यह से नहीं मानेगा ले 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 मुझे क्यों मारा है हाँ जयार मुझे प्रजग्खन से फॉर फॉर लेकर 1 ऊड़ गद्वेड्न अन्ड़ में यादे झायों लिए डटर्ड स्टै दूग कर दोगी में कर दो जए देख न वादेर का भूर तो लग फॉर प्ज़ फ्गिर कर दोग्ट कर दो दो अर कर दो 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 तुर घटे Leonardo तोड़े मुझे हे उर्फ को बात राप मोठा लूगा चॉड़ू देता है मैंसे राप को बहुत के का समय माँ किसं। और प्राइच अयओ कि मोत वे करीं सूरिया छोड़ दो मुझे मेरी हालत पर जाओ यहां से मत रूलाओ मुझे आज मैं तुम्हें मां की याद दिलाकर खूब रूलाओंगी ताकि आंसों के सलाब में वो दरिंदा डूप कर मर जाए जिसने तुमसे इंसानिया छीन कर तुम्हें कातल बना दिया मा की कसम देने पर तुम्हारे गुस्देगा जाना और तुम्हारा रोना लगता है तुम्हारी मा के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी हुई है हाँ नाइंसाफी हुई है मेरी मां के साथ बहुत नाइंसा भी हुई है तब मैं बहुत छोटा था जै मुरली बले भगवान मेरी मां को अच्छा कर दे मेरी मां के सिवा इस दुनिया में मेरा और कोई नहीं है मैं तेरे हाथ जोडता हूँ भगवान मैं तेरे पैर बढ़ता हूं भगवान मेरी मा को अच्छा कर दे बेटे खाली हाता जोडने से भगवान तेरी कभी नहीं सुनेगा फिर कैसे सुनेगा भगवान बेटे कुछ चड़ावा तो चड़ावा जैसे फूल मेवा बगएरा बगएरा मगर उसके लिए मेरे पास तो पैठे भी नहीं है फिर तो बेटा तेरी पूजा आजना जर्थी जाएगी ए किदर जा रहा है सार मेरी मा बहुत बीमार है उनका इलाज कराना है सारो पे देता है अभी डॉक्टर्स में लाता हूं मेरे पास तो एक रूपया भी ले है पैसे नहीं है चले कजा अपनी मावध यहां से जो जहां-जहां, वहां पैसा ही पैसा माँ अब क्या करें? तेरा इलाज कैसे होगा? पेटे आप मैं बच नहीं सकते पेटे अब तो मौत ही मेरा इलाज है तू जल्दी से ठीक हो जा मा, मैं बहुत पैसा कमाऊंगा, घर तेरा इलाद कराऊंगा नहीं बेटे, अगर तॉलक से ही जिन्दगी खरीची जा सकती ना तो पैसे वालों को कभी मौत आते ही नहीं ऐसा मत बोल मा, अगर तुझे कुछ हो गया, तो मैं भी मर जाओंगा और तेरे अलावर्स दुनिया में है कौन मेरा, जिसके लिए मैं जी हूँ तुझे अपने पिता के लिए जीना पड़ेगा बेटे पिता जी, मगर मा, तुमने तो कहा था कि वो मर गया तुझे में कह जा था पेटे पेटे, तेरे पैदा होने से पहले ही तेरे पिता जी खाड छोड़के चले गए थे बहुत दिलों के बाद, उन्होंने इस तुझे पेड़ी पेड़े और फिर कभी बलटके नी देखा इस तुझे में उनका पता लिखा है तुझे, आर अपने पिताखों लेके आ पेटे अच्छा माँ पेटे तुझे भी लेके जा पेटे इसमें मेरा और उनका नाम लिखावा है मज़े यकीन है पेटे, इससे देखती हो फॉलन चले आएंगे जा पेटे, जा जा यह अनिर साब का घर है ना? हाँ, उनका ही घर है मुझे उनसे मिलना है तुम उनसे नहीं मिल सकते क्यों, क्यों नहीं मिल सकता? मेरी माँ बहुत बीमार है जा यहांते, बिखारी कहीं का एई, बिखारी मत बोल मुझ तोड़ दूँगा जानते नहीं, यह मेरे बाप का घर है ओ चोखिदार, क्यों शोर बचरा है? साब यह आप से मिलने के लिए दादागिरी करता है और बोलता है, यह मेरे बाप का घर है नमस्ते पिता जी तुमें किस ने कहा? मा ने कहा, यह देखिये मंगल सूत्र भी दिया उन्होंने मैं रामपूर से लाया हूं मा को उनकी तब्योत बहुत खराब है वो सरकारी अस्पिताल के दर्वाजे पर पड़ी हुई है जल्दी चलिए ना पिता जी बिना पैसे के उनका इलाज नहीं हो सकता हम तुम्हारी मा का इलाज कराना तो बहुत जरूरी है ठीक है? चलो, चलो, चलो इंस्पेक्टर सहाब यह छोड़ा सा बच्चा मुझे ब्लैक मेल करने की कोशिश कर रहा है इसका कहना है कि यह मेरा बेटा है और मैं इसका बाप क्यों बे? इतनी चोटी सी उमर में इतना बड़ा जूट बोलता है यह जूट नहीं है साब यह साथ क्या है आरे इंस्पेक्टर पाने इसकी ऐसी पिटाई करो कि भूल जाए कि इस दुनिया में इसका कोई बाप भी है जूटे ब्लैक मेलर क्लेक्टे करता है मत मारो मत मारो मत मारो मा पाँ बेटे मंगल की प्रव मत मारो पिताजी नहीं मर जाये पिताजी मा बहुत बिमारा मुझे चोड़के मुझे में पूटता हूँ अगर पैसो से जिंदगी और बिना पैसो से मौत मेंती है तो भगवान क्या करता है मा तू पैसो के लिए बेमौत मरी है कर्षा मैं तेरी मा मैं पैसे लेकर अब लोगों में मौत बाटूँगा अब बोलो क्या दिया आये दुनिया वालोने मुझे क्या मैं जो कुछ भी कर रहा हूं गलत कर रहा हूं ऐसे कमीने बापों को इस धर्टी पर मैं कभी सिंदा नहीं रहने दूँगा कभी नहीं सब ठीक हो जाएगा सूरिया दीरज रखो सब कुछ ठीक हो जाएगा कुछ नहीं ठीक होगा जब तक नफरत की भट्टी से मुझ जैसे सूरज उखते रहेंगे कुछ नहीं ठीक होगा कुछ नहीं सूरिया यॉर अंडर अरेस्ट जिसादी को तुमने पीटा था वो मर गया देखा कानून आ गया मुझे लेने के लिए उस वक्त कानून ने कुछ नहीं बुला था जब वो सालिम बाप अपने बेटे और बेमार पत्नी को छोड़ कर जा रहा था कहती है सब ठीक हो जाएगा अरे ना कुछ ठीक हुआ था ना हो रहा है और अपना होगा चलिए प्रूज खूए झाल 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 प्रूण झाल कर दो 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 अब कैसे तब्याद है अंकल अंकल हाँ आपने डादी के छोटे भाई है कैसे अंकल रहता है पॉल, क्यों मर गया, तूदे तो मेरे हाटो मन्ना था बोल मेरी मा के आशू का कर्द चुका है बिना, कैसे मर गया तूद, कैसे बाप की कर्दुतों का कर्द, बेटे सिवागवाने वसुल कर ही लिया है सौग के नोट का कर्द, दस रुपए देकर नहीं चुकाय जाता मैं तुझे चांद से मरूंगा, तब जगर तेरे बाप के बापों का हिसाब चुकता होगा मैं भी खुशी-खुशी मर जाता, अगर मेरे सिवाव, इस ननीत सी बच्ची का कोई और सहरा होता बेन माबाप के भी बच्चे पल जाते हैं, मेरी तरह, तुमने तो खुद को बेच कर लाशों का बाजार लगाया है और यह भी केगी, हुसन के बाजार में, तुमारी भाती जी, तुमारा खुण तुम मेरा खुण तो कर सकते हो, मगर खुण के इनी रिष्टों को, तुम कभी नहीं तो सकते देखो, फुलिस तुमें पागलों की तरह ठुण रही है, और तुम जख्मी भी हो, कुछ दिन यहां रहकर अपना इलाज करा लो अँए अज़ अख, अँए अचल अँए अचल औुमार अचल, अचल एक जरूरी सुचना सुनिए एक खतरनाक कातिल सूरिया जो कल पुलिस की हिरासत से भाग निकला है उसे गिरफतार करवाने वाले को एक लाख रुपे का इनाम दिया जाएगा आपसे गुजारिश है कि आप किर्पिया पुलिस के कंट्रोल उमसे अंगल आंगल आप क्या विटी आंगल क्या कह रहे थे यह अंकल तो कुछ बोलते ही नहीं उस्ताद उस्ताद चलो खाना खालो तीन दिन से तुमने कुछ नहीं खाया नजने सूरिया कहा होगा किस हाल में होगा वो जहां कहीं होगा ठीक ही होगा है लड़की सूरिया कहा है अगर मैं यह जानती तो इस वक्त यहां नहीं उसके पास होती हम अवल्दार घर की तलाशी लो जी साफ सूरिया यहां नहीं है शाला बसके कहां जाएगा सूरिया का पदा लगते ही हमें ख़वर कर देना वनना तुम तीनों को अवलास में सला दूगा चलो टिंग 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 तूरिया अंकल आखे खलो नहीं तो खाना थन्दा हो जाएगा यह कंबकल हाद दोकर पीछे पर गई है यह खाना मुझे नहीं चाहिए ले जाओ यह चोड़ तो नहीं आई अजी बात में हो माते भी हो और बुछते भी हो कि चोड़ तो नहीं आई मुझे माफ कर दो नहीं माफ करूँगी क्यों नहीं माफ करूँगी तुम खाना खाओगे तो ही मैं माफ करूँगी ठीक है चलो मैं खाना खाओगा जिनाए इसी मत खाओ मैं दुसरा प्रीज लाती हूँ क्यों इसमें क्या ख़दा दिये ये गंदा हो गया है नहीं बेटी ये गंदा नहीं हुआ मेरा मन गंदा हो गया था तुप्यास से खिला चाहती थी मैंने इसे खिला दिया मैं तो अब यही खाऊंगा उपर देखो उपर देखो अरे बाब ने तु तो बड़ी दादी मा है रे ये मुझे मा ने सखाया है बड़ी अच्छी है तुमारी मा कहां है आउटर स्टेशन है वो मेरे लिए एक अच्छा सा स्कूल देखने गई है जहां मैं पढ़कर अपने दादी की तरह एक काम्या वक्री बन सकूँ शरूर तुम अपनी मा के सपने पुरे करो लोग तुम लिखाओ कि मभारको शिंगानिया साहब मुबारको सिभाप क्या हूँ यू स्वा में पास हो कि अiliar का कसितलेंी ऐप से लोग कहेंगेkr अजा चस्वाल նिंगानिया mbpr सिंच्वार कैं आपको भी बहुत मुबारक फो क्योंकि इन guten a आपको भी तो बंगला मिल गया हाँ अंकल कहा चा रहे हैं अंकल रुक जा अंकल प्लीज रुक जा अंकल अंकल वभी वभी नहीं रोड़े माय कहें नहीं जाँगा तुमें छोड़ कर कहें नहीं जाँगा मैं तुम्हें छोड़ कर कभी नहीं जाओंगा सो जा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हलो उस्ताद तुर्या दा का पता चलिगा है वह अभी शूट भूट पहने के बहुत बहुत बराज भी बने लाए वाप तहा है वह कि कौन है भाई आप कौन है क्या मुझसे पुछते हो कौन है आप आपको किस से मिलना है अंधे दौलत की फंदे में फस्ते ही तुम मुझे भूल गए आप नहीं देखे आपको कोई गलत फैमी हुई है गलत फैमी को मारो गोली चेश्मा लगा के हैस्टेल चेंज करके तू सारी कि दुनिया को धोका दे सकता है मगर मुझे नहीं समझ गया तुम सूर्या को मिलने आई हो जब वो अंदर है वो अंदर है तो आप कौन है उसका बड़ा भाई एड़ोकेड महंद्र हम शकल आप आम सॉरी तुम्हारे जैसा बाहर बाहर जैसा अंदर ये गन्फूशन क्या है तुझे क्या लेना देना पहले ये बता तु यहां आई क्यों मैं तुम्हारे लिए कब से दड़ाप रही हूं अगर तेरा पिछा करते गरते पूलीस यहां आ जाती और मुझे गोली मर देती तो तुम्हारे नो कहने से कानून मुझे माफ नहीं करतेगा मैं कानून कर्शिकार हूं तुबारा यहां आएगी तो मेरी लाश गिरते हुए देखेगी नहीं नहीं ऐसा मत कहो मैं तुम्हारे लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी दे सकते हूं आप एड़ोकेट है न मेरे सुर्या को बचा लीजिए आपको जितनी फिर चाहिए मैं दूंगी यह मेरा भाई है और भाई को बचाने के लिए मैं तुम से फिस लूँगा बग दिखेंगी मेरी दुआ है तुम दोनों का प्यार सलाम होत रहे तुम दोनों पर आने वाली हर मुसीबत मुझ पर आ जाए बहिया बाबे क्या बात है बेटी यहां बैठी हो डाडी बहुत दुनों से मम्मी ने फोन नहीं किया मैं मम्मी से मिलना चाहती हूँ डाडी मुझे मम्मी चाहिए डाडी हाँ मैं तो तुम्हें बताना ही भूल गया था आज सुबह तुम्हारी मम्मी का फोन आया था कहने ती कि शाम को मैं बबी को ज़रूर फोन करूंगी जल्दी सपने कपने में जाओ जो हमाँ याम जल्दी झालो, जल्दी प्रम प्रूंप जाओ हलो बाबी बेटे मैं ममी बोल रही हूँ ममी कैसे हो ममी मैं ठीक हूँ तुम कैसे हो मैं ठीक हूँ अब जल्दी आ जाओ ना ममी प्लीज में क्या है मुझे यहां कुछ दिन और लग जाएंगे तुम पापा को परेशान मत करना परेशान करने के लिए मुझे एक दूसरी नमस्ते कर देना ओके ममी आप जल्दी आना तुम वो मासूम बच्ची जिससे शैतान भी छूट बोलने से पहले सौ बार सुचेगा उससे तुम जूट बोल रहे हैं वो भी आवाज बदल कर क्यों रसी में उसे हसता देखने के लिए किसी को हसाने के लिए रोने की जरूरत नहीं पढ़ती मिस्टर माहिंदार जरूरत पढ़ती है जब किसी की मौत को छुपाना जरूरी होता है तब जरूरत पढ़ती है यह बावी की माँ है अगर मैं इसकी मौत का बजन उस फूल जैसे बच्ची के दिल पर रख दू तो बताओ क्या होगा हो भी मर नहीं जाएगी यह भी मुझे माफ नहीं करेगी यह जो मेरा सब कुछ थी मेरी सिंदगी मेरा प्यार मेरे चिने का सारा बबी किदर है बबी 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 पापा पकड लिया पकड लिया हाँ थैंक गॉड चलो बाहर हाँ फोड़ी दिर के लिए मेरी तो जान ही निकल गए जूटी कहीं की चुलो टाइम हो गया होस्तल जाने का मैं होस्तल नहीं जाओंगी मामी ऐसा नहीं कहते बेटा एक्जाम का वक्त हो गया ना चलो देखो बेटी एक्जाम खतम होने के बाद ह हम तुब को घर ले आ जाएंगे अरे प्रामेश आये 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 हैरान होने की जुरूरत नहीं याद हमने वादा किया था जब तुमारे पटी देव पधारेंगे तभी हम आएंगे पाटनर इसके पटी देव को देकर हमें बड़ी माई सी हुई है क्या मतलब मैं समझता था इसने आपको जिस पटी देव की दमकी दी उसे दो हाथ दो पएर तो होंगे मगर जिसका एक पएर बेकार हो उसके लिए तो एक हाथ ही काफी है इंका क्यों मार रहे हो जरा इसको तेरे पटी होने की सजा तो मिलने दे ताकि वो लड़के कभी उन लड़कियों से शादी न करें इनकी जबान उनके पट से भी जादा लंबी हो क्यों तुझे सारी बातों का पता तो चल गया होगा तुने इसे बताया या नहीं वो जो कुछ भी कर रही है सही कर रही है और मैं भी इसके साथ हूँ मैं तेरे कातिल भाई को सुप्रिम कोड से सजा दिलवा करी रहूंगा शिशुपाल मेरा भाई है इसने पहले के कानूर के पंजे उसके बदन पर एक खराश भी जा लें मैं तुम दोनों का ऐसना हशर करूंगा के पत्थर का कलेजा भी काप उठेगा करें अब देख हम तीनों मिलकर इसके बदन के चिलके कैसे उतारें तु इन आखों से देखेगा मगर कुछ नहीं कर पाएगा आई तो प्रदो चुप कि लänder!" कि फु रु बुष झॉि झॉ झॉद झॉनु झॉद зрriticéti! झालि मुद्दि, झालि झॉद ि helpu cason! कि ओॉद yंप झॉदेMoonी w prawd ne!!! सु झॉब फरयाओ! कु झॉद्द unless झॉदर झॉदी please! को झॉद झॉ झॉदे झॉद झॉदेके मा कीझ सी imagin angारे! कर बंदे constर डिल्ज में Bunu 방법 कर चाद से ट्रीं सेस्टर ज़म striving इन हन Göran प्रूम कर घंद ग começar कर लो कब दो बंद खट 00H जएये! जएये! हुँ... जाई stuff! आवे? कि जए हुँआ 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 हुँ! यहाई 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 कुल, कि अब भंत्ला कीजए मिलोड क्या इन तिनों का समाज में रहने का हक है इस ठीच पाल जैसे बेडियों को डॉक्टर बनने का हक है ये भूजंग किसका काजल में कुछ नहीं भिगाडाता इस परांकों जिने का हने आप इंसाफ कीजे मिलॉड आप इंसाफ कीजे ये सब मैंने अपनी आखों से दिखा है मैं गवा हूँ इन तिनों के भाना चुर्म का अधाल मिलॉड मिलॉड मेसेज काजाल और सिंगानिया साथ की ज्याती दुश्मनी थी शोहर होने के नाते मिस्टर मैंन्दर सिंगानिया के खिलाफ हो गए इसलिए मैं अधालत से दर्खाश करूँगा कि इनकी गवाही ना मानी जाए अब्जेक्शन मिलॉड अब्जेक्शन ओवरूल अब इस मुकदमे का फैसला करेगी सिर्फ ये पोस्ट माटम की रिपोर्ट इसमें साफ लिखा है के मिस्टर गाजल की मौत बलाटकार करने या उनका गला घोटकर मारने से नहीं हुई बलके उनकी मौत फीट का दोरा पढ़ने से हुई ये सब जूट है मिलोड ये जूट है ये सब जूट है मिस्टर महेंदर मुझरिमों की तरह अदालत की तोहीन मत करो पोस्ट माटम के रिपोर्ट को इस सबूत मान कर मिस्टर सिंगानिया मिस्टर शिशुपाल और मिस्टर भुजंग को बाईज़त बरी करती है क्यों वकील सहाब इतना जलील होने के बाद भी जिन्दा रहने का इरादा है क्या बरी अदालत में पत्नी के कपड़े उतानने के बाद भी हमें कफन नहीं पेना सका बहुत भरोसा था ना तुझे अपने कानून पर देखा कानून ने किस बुरी तरह से तुम्हारे भरोसे का खुन कर डाला क्या हुआ इस आदालत से मुझे इंसाफ नहीं मिला अब इंसाफ मैं करूंगा मेरी आदालत में तुम तीनों को सजा मिलेगी याद है रखना मेरी आदालत में ना तो जुटी पोस्ट मोडम रिपोर्ट काम आएगी और ना तुम्हारे कनूनी दोस्त और ना ही तुम्हारी दौलत तुम तीनों ने अपने हाथों से अपनी चीता साजाई है अब देखना उसमें मैं कैसे आग लगाता हूँ पनों उनको धोका देकर वो तीनों बच गए मैंने कसम खाई थी कि उन तीनों से बद्ला लूँगा लेकिन अफसूसी है कि चलने के सिवा मैं कुछ नहीं कर सका क्योंकि एक अपाईज जो खुद एक बेजान सहारे का मोहताज है वो भला किसी से क्या बद्ला ले सकता है क्योंकि जान लेकर मेरे दिल की आख को ठंडा कर सकते हो तभी तुम्हारी भावी के आत्मा को शामती मिलेगी प्लीज मैं तुमसे वादा करता हूं कि कानून से तुम्हें एक पल की भी स्दा होने नहीं दूगा मा मुझे भी अतने पास बुला लेना मुझे ऐसे जूट पापा नहीं चाहिए मा, मा, मा मुझे माफ कर दे बेटी मुझे माफ कर दे आंकल आंकल तुम पैसे लेकर खून करते हो ना आंकल ये मेरे पैसे लेकर मेरा खून करके मेरी मा के पास बेज दो नहीं बेड़े मैं इतना नीच आदमी नहीं हूँ जो प्यार का सौदा पैसे से तो तेरा ये काम तेरे प्यार की खादीद दरूर करूँगा जिन लोगों ने तुम लोगों के साथ ये बरता हो किया है उन लोगों का अब चैन की निम सुने नहीं दूगा चैन की निम सुने नहीं दूगा प्यार क्राशी नहीं हुआ कर दो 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 कर झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो नहीं तू महेंदर नहीं हो सकता कोन है कोने तो तेरे सवाल का चवाब नर्क के उन शोलों से पूछना जो तुझे गुनाहों की सजा देंगे और मेरा नाम भी बता देंगे कर दो तुमारी प्लानिंग का मियाब हो गई सब लोग ने मुझे अड़ोकिन महेंदर ही समझा वेरी गुड भुजंग से तो मैं निपड़ चुका हूँ अब तुम देखना कानुन से मैं कैसे निपड़ता हूँ सुरिया तुम अंदा जाओ एड़ोकिट महेंदर मैं आपको मिस्टर भुजंग के खून के इल्जाम में अरिस्ट करने आई हूँ आपके पास कोई सबूत सबूतों का ढेर हैं हमारे पास अंगिनत गवा हैं जिन्होंने आपको अपनी आखों से मिस्टर भुजंग का खून करते वे देखा है लगता है पूलिस आचकल आखबले अंधों पर आखे बंद करके भरसा करने लगी है चलिए चलो पूरे 21 आदमी गवाई दे चुके हैं कि उन्होंने अपनी आखों से एड़ोकेट महेंद्र को मिस्टर भुजंग का खून करते हुए देखा है इतने गवाओं की गवाई के बाद शक्ति कोई गुझाश नहीं रहती मिलोड इसलिए मैं अदालत से अपील करता हूं कि मुल दलील है मेरे पहले और आखरी गवाई आप हैं जद साब मेरी सफाई भी आप देंगे और मेरा फैसला करते वक्त दलील भी देंगे कि मैंने तो जो कुछ कहना है साफ साफ कहो मिलाड मुझ पर इल्जाम है कि कल दो पहर के तीन बज़े मैंने भुजंग का खून किया और य उससे में आकर मैंने अपने ही क्लाइन के मुझ पर तमाचा मारा हूँ जिसके लिए मुझे इस आदालत से माफी मागनी पड़ी और इस आदालत में उसका रिकॉर्ड भी मौजुद है पैसला कीजे मिलोड जिन लोगों ने मेरे खिलाब गवाई दी है क्या वो सच बोल रहे हैं और अगर वो लोग सच बोल रहे हैं तो क्या अदालत का कल कर रिकॉर्ड जुद बोल रहा है जिस पर किसी और के नहीं खुद आपके साइन मौजुद है ये सच है कि कल मिस्टर महेंडर अदालत में मौजूद थे इसलिए अदालत मिस्टर महेंडर को भुजंग मर्डर केस से बाइज़त बरी करती है और पुलिस को सक्त हिडायत करती है कि जल से जल मुझरिम को पकड़ कर अदालत के सामने पेश करे मिस्टर सिंगानिया देख रहा है वही तुम हो वही मैं हूँ अदालत भी वही है जासे मेरी पत्नी का खून करके तुम लोग छूट कहते राज भुजंग का खून करके मैं बाइस जबबरी हो गया हूँ आने वाला हर दिन तुम पर बहुत भयानग गुजरेगा महिंदर नहीं सिंगानिया आज के बाद आने वाला हर पल तुम दोनों के दिल की धरकन पर हथोड़ा बन कर परसेगा पहले तेरे इस कमीने कुछ से भाई को मारूंगा उसके बार तेरा कफर दयार करूंगा यह खाना किसने बनाया है माइसर्फ सर्फ एनी प्रॉब्लम पर्दे का अंदर इंगलीश क्या ठोक रही है मुह से पर्दा तो हटा पर्दा चो हट गया तो लफडा हो जाएगा लफडा तो होका नहीं रहेगा आरे खोल तुम मैंने तुम्हें कहा था न कि यहां मत आना तुम्हारा कहा मानू या तुम्हारे दिल का जो हमेशा मैंसे याद करता है मैं तुम्हें कोई याद बाद नहीं करता याद नहीं करता तो मेरे हाथ का बनावा खाना खाकर तुम्हारे दिल की घंटे कभी नहीं बसी है बक्वास मत कर शाया से सुरिया सुमन को मैंने बुलाया है क्यों कर शिशिपाल का जनम दिन है और सिंगानिया ने उसके इर्द किर्द बहुत मस्पूत सेकुर्डी फैलाई है जिसे सिर्फ सुमनी तोड़ सकती है यह लड़की कि अधिया नहीं आता वहां कली काम आती है अपने खुस्न की चमक से दुश्मन को अंधा बनाती है आधा है यह दर्वाजा क्यों बंकर रहे हो जाने मन तुम पर दिल का दर्वाजा खोलने के लिए जाने मन बाहर तुम्हारे भाईया बादीगार्ट और महमान भरे पड़े ह और मुझे बीड़ भाड में इस तरह से मिलना अच्छा नहीं लगता तो क्या करें डालिंग हां आउ चलो तुम्हारे फामाउस पर चलते हैं उधर तनहाया ही तनहाया है और जब तक ची चाहेगा प्यार की शहनाई बचाते रहेंगे हां चलो अहां उधर से नहीं जाने मन पिछले दर्वाजे से ओके चलो आउ जाने मन मैं शावर लेके आती हूं वेट फॉर मी डार्लिंग ओके डार्लिंग जल्दी आना डार्लिंग अब दिल की धड़कनों पर काबू पाना बड़ा मुश्किल हो रहा है धड़कने बंध होने का वक्त आ गया है शिशुपान महिंद तू यहां कैसे आ गया मौत को आने के लिए पता नहीं पूछना पड़ता कि याद आये अदालत के बार मैंने तेरे भाई से कहा था कि अब शिशुपान का नहीं बने अंधे का तीर निशाने पर लग जाए तो उसे शिकारी नहीं कहते लंगने तूने वो जंग को धोके से मारा होगा लेकिन मुझसे जंग करके तू बच नहीं पाएगा समझे नहीं, तुमाहें दरे हो सकता हाँ मैं महंदर नहीं, सुरिया हूँ, तेरी मौत बन कराया हूँ, तेरी लाश किरा कर जाओंगा तुमाहे, फुमाहें प्राइब AUB हूप वहाँ ीत कर दो कि आप भूओए वा वा हूँ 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 पोग沒錯 here इस फप्रिए अग्जर इा धर फप्रिया इयु आप और फ़र, इयु युच कर दो भूआ आपाऊ आपे प्रेशन आप पर आप आपे आपे नग युच कर दो दो बचली मोची ऐचली बचली पुझ भर्ड़िशिक एाला बचली बचली लियन के एि był के एili nasए हा। दे एहाथ बचली पुझ been म Rede क्ली बचली बचली अज हा। ... कर दो अठर सी। 2 मैं मैं कर क्रीं उडरिम कर दो । कर दो कर दे अ हलो हलो संगानिया मैं महिंदर बोल रहा हूं बोलो तेरे भाई का एक्सिडेंट नहीं हुआ उसे मैंने मारा है क्या और अब तेरी बारी है महिंदर मैं तुझे जिन्दकी की जमीन से उखार कर भेग दूगा यह जो करना वो तो तुन्हें करी लिया हाँ ए अब मेरी बारी है मैरी बारी है मैं नहीं चौड़ोंगा तुझे मैं आरा हूं महिंदर मेरी को नहीं सर आप कैसे अब सुनने के लिए क्विए जिस भाई के लिए मैं लोगों के साल लथा रहा जिसके लिए लोगों के खुून बरे कफ抣 निशोर मैंने दौला ते कठा की उसी भाई को में अंदर ने माँ जाला मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा आपको अपने हाथों को उसके खूल से गंदा करने की कोई सरुवत नहीं मैं उसका बंदवस्त करूँगी क्या कर सकती हो तुम? मेरे पास कुछ ऐसे कातिल है जो इतने हामोशी से गर्दन काटते हैं कि मरने वाले को भी खबर नहीं होती कौर तुममला जारी कि वाले जाद gelecek कौर देए। का नहीं होरा जाद्यारोज airflow थπα 놓ե लोड़े कर रखने होराद्या 높ट्व एल से ड μέ epid. हुढ हुआ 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 ओहुआ हऑ boat उजिश्यन करनτο सी लुए अध हुआ, हुआ कि ठचे में इस चर्ड़ा है कि तुडर कर दो दो. हुए! देखो, तुम लोग सब औरत हो, और मैं औरत्जात की बहुत इज़त करता हूँ, मैं औरतों पे हाद में उठाता, अगर तुम लोग की जगा मर्द होते, तो सबी के सबी अभी मर चुके होते हैं, जब भी मेरा खुन बहता है, तो मुझे मेरी मा के रोने की आवाद सुनाई देती है, और जो मा को रुलाता है, मैं उसे नहीं चोड़ता, चाहे हो मर्द हो, या आरत. कर दो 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 क कि में सब्सक्राइब नियुक्त अपर अच्छा इसक्छा वाएं और फिर तो गेम का अखरी शॉट लगाई सिंखान ये है क्यों रहे हिजड़े तुने अपनी जगा और तों को भेज दिया मैंने तो उन्हें फिकाने पर लगा दिया है बस अब तेरा इंतिसार है तू यहां आए और मैं तुझे शम्शान का रास्ता दिखाऊं अब मैं नहीं तू मेरे पास आएगा गिडगड़ा कर मेरे पैर पकड़ेगा रहम की भीक मांगेगा तू महिंदर मेरे तलवे चाटेगा अरे तू तो उस पागल कुट्टे की तरह भौगने लगा है इसे पागल हुने के बाद चाड़ों तरफ से मौत नजर आती है मुझे नहीं तुझे नजर आएगी क्योंके तेरी बेटी मेरे कबदे में है क्या मेरी मेरी बेटी फोन पर कुछ मज़ा ने आ रहा दो मेरे सामने आकर अपने आंसों से मेरे दिल की जलन को ठंडा कर शायद सिंगानिया का मूट बदल जाए मैं आ रहा हूँ सिंगानिया मैं आ रहा हूँ आओ एड़ोकेट महिंदर आओ मेरी बेटी कहा है मौत की सीटी सुनते ही तू अपनी बेटी के बस दोड़ा चलाया और यह नहीं सोचा के तू जिसके पास जा रहा है उसकी दुनिया तूने उजार कर अभी है तूने मेरी पतनी की सर्दूटकर से माट डाला कानून की हिवाज़त करने वाले को आज तूने कासिल बना दिया आप क्या रहा है माट डाल मुझे माट डाल लेकिन मेरी बेटी को कुछ बास करना कुछ नहीं करेंगे तेरी बेटी को लेकिन एड़ोकेट, हिसाब किताब तो क्लियर करना पड़ेगा ना कैसा हिसाब किताब याद है तुन्हें मुझे फोन पर क्या कहा था हिजडा, पागल कुत्ता कहा था याद है, मेरे भाई को मौत की भट्टी में छोकने वाले अब तू कुत्ते की तरह भवगेगा वो भी पागल कुत्ते की तरह तू जो कहेगा मैं करुगा, मगर पहले मेरी बेटी को.. पहले मैंने जो कहा है वो कर भूग? नहीं हाता मैं बताता हूлом भूग भूग, creating the अब तो बता दे मेरी बेटी कहा है अभी नहीं अभी तो तू नाचेगा तू लंगड़ा है ना चल छड़ी के बगार एक टांग पर नाच के दिखा चल चल नाच सिंगानिया मैं इसके बगर तो एक कदम भी चल नहीं सकता फिर नाचूंगा कैसे नाचेगा तू बेटी की महबद को ज्वाला मुखी तुझे एक टांग पर भी नचाएगा चल छोड़ी चली अर्य यज पहां पूल चली चली अर्य हां पर नाच अर्य हां पर टो गफट पर खर पर शोड़ी तू पर्माइब अर चली तू पर ठाच को दोड़ी तू बटी का मिन्ह जड़ी तू आपसे पटा दे शिंगाली मज़ा ऑगा अब तु अपनी जिंदगी की आख्री सजा भूगतने के लिए तयार हो जा वह देख अंके बचाओ ली ली शानि है अंके बच्चा आप अपर बच्चा लूअ अजय के पो और कर अब पर ऊप स्टधा है हुआ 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 है तु लंगड़ा नहीं है दुश्मनों की लाशों पर भंगड़ा करने वाला तो भी लंगड़ा नहीं हो सकता सिंगानिया सुर्या तुम हाँ मैं तुने मुझे तमाशा बनाया मैं इस बच्ची के लिए तमाशा बना लेकिन आज मैं तुझे ऐसा तमाशा दिखाऊंगा कि दुनिया के सारे विलेन जलुम करना फूल जाएंगे सुर्या मैं को यह नाड़ी विलन नहीं हूँ जो हीरो के आदे हीरो हो जाता है वो देख हाँ! हाँ, हाँ, हाँ! पाँ अपलीज़ोोोोोगोो... हाँ पाँ प्लीज़ोोोोगोोोोगोो⁉ हुआ है झाल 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 है कि कि प्लेजत खिति humans प्लेज्ट प्लेज्ट कि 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 दिति बष्में कि रष्में ही और श्लेज्ट हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है कि एक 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 नग करघट करणिब को करण कर एक उया guid अजय जड़ी! लिवेड़ी! मनेंसों के लोदान लिवेड़ी! भर राह्त teacher खीड़ी! लिवेशन कर दो कर दो कर दो कर दो मुझे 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 माफ कर दो तुने मुझे कुटा बनाया हिज्डा बनाया अब अगर जिन्दे की चाता है तो जरा कुटा बन के दिखा कभी रास्ते के कुटे को गलत जगे पर सही लाथ पढ़ने पर चिला तुगे दिखा है तुने कभी एक टांग पर जानवर को नाचते हुए देखा है अभी देखेगा सुर्या सुर्या माई दिन्दे की फीक बंगता हुए अगरा माई इतना रहम दिल नहीं हूँ के तुझे जिन्दे की फीक में देदाँ सुर्या रुक जाओ सुर्या यह मेरा मुझनी में इसको सदा मैं दूँगा यह वह व ऱ व अ अ व आज मेरी पत्मी की आत्मा को चांती मिल गई आज से बावी की समयदारी तुम पर है और आप लोग हत्यारा मैं भी हूँ हत्यारा ये भी है अपने किये की सजा भुगतने के लिए हम अपने आपको कानून के हवाले करतेंगे आज से जुपतने के कर देद्ट झूपतने के लिए norm इenga आपको कि आपको क्रिएर आपको कानून कै झाल झाल